बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में हम test of divisibility पढ़ेंगे। तो मींस के इसमें हमारे पास कुछ integers हैं, वो दूसरे integers को कब डिवाइड करेंगे, उनके लिए कुछ कंडीशंस होंगी जिस पे वो डिवाइड करेंगे, वो वाली कंडीशंस को हम इधर आज के लेक्चर में स्टडी करेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स ये मैंने लिखा है कि n be a positive integer. N हमारे पास कोई भी पॉजिटिव इंटीजर है और एन को मैंने कुछ इस तरह से डिफाइन किया है, a m, a m minus one up to so on a one and a zero या ए not base ten. ये बेस टेन का मीन्स ये मतलब ये है कि एन हमारे पास इधर कोई भी इंटीजर है, ये बेस टेन का मतलब ये इंटीजर आपका ज़ीरो टू नाइन ये नंबर्स हैं, उन उनमें से उनको कंबाइन करके हमने कोई भी इंटीजर बनाया हुआ है। ठीक है, जैसे ये जैसा कि आपके सामने मैंने कुछ integers लिखे हैं two three four five nine, ये एक नम, एक इंटीजर है complete. Three one zero two eight nine one two ये भी एक कंप्लीट इंटीजर है। तो इस तरह का जित मतलब आपके पास जो भी इंटीजर होगा उसको मैंने कैपिटल एन के साथ डिनोट कर दिया। मीन्स कि इधर मैंने ये वाला जो कैपिटल एन लिया हुआ है, ये कैपिटल एन हमारा कुछ इस इस तरह का कोई भी इंटीजर है कि इधर क्योंकि हम इसको जनरल डील कर रहे हैं तो इसीलिए जनरल फॉर्म में मैंने इसको ए एम इस तरह से इसको डिनोट किया हुआ है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये बेस टेन का, तो बेस टेन को जब आप इधर से ओपन करते हैं तो इसी इंटीजर को हम बेस टेन के लिए कुछ इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, a m ten power m plus up to so on plus a naught. ठीक है, ये आप जब इसकी बेस को ओपन करेंगे तो ये मतलब ये टेन जब फर्स्ट इंटीजर के साथ या फर्स्ट नंबर के साथ आएगा तो इसका जो भी सबस्क्रिप्ट होगा, सबस्क्रिप्ट होगा वो टेन की पावर में आएगा। मतलब टेन अगर ए एम के साथ होगा तो इसको हम लिखेंगे a m ten power m. Ten जब ए एम माइनस वन के साथ आएगा तो ten power m minus one होगी, जब ए वन के साथ आएगा तो टेन पावर वन होगी, जब ए नॉट के साथ आएगा तो इसकी पावर ज़ीरो होगी। ठीक है स्टूडेंट, तो ये हमारे पास एक इंटीजर एन जो है जनरल जिसको मैंने इसके स्टार्ट में डिफाइन कर दिया है। तो स्टूडेंट्स अभी हम इसको स्टार्ट नेक्स्ट करते हैं कि टू, अब ये फर्स्ट मैं इसका टेस्ट पढ़ रहा हूँ, तो फर्स्ट टेस्ट में हमने अब ये बताना है कि टू जो है ये इस एन को कब डिवाइड करेगा। एन हमारे पास मीन्स कि ये कोई भी इंटीजर है, मीन्स कि अब आप इसमें डिविजिबिलिटी ऑफ टू के लिए हम इसमें पढ़ेंगे कि टू जो है वो किन किन नंबर्स को डिवाइड करेगा और किन को नहीं करेगा। इसके लिए जो कंडीशन है हम वो वाली कंडीशन इधर पढ़ेंगे। ठीक है, तो टू और फाइव इन दोनों के लिए कंडीशन सेम है, मतलब कि टू जो है वो इस एन नंबर को उस वक्त डिवाइड करेगा जब टू जो है ये इस फर्स्ट इधर जो भी आपका होगा, मीन्स कि इसको हम कहते हैं वन, वंस। ठीक है, वंस की फॉर्म में या वंस की प्लेस पे जो भी आपका नंबर होगा, अगर टू जो है उस नंबर को अकेले को डिवाइड करेगा तो फिर हम कह देंगे कि टू जो है वो इस कंप्लीट नंबर को डिवाइड कर देगा। जैसे जैसे ये आपके सामने मैंने ये नंबर लिखा है।
two three four five nine, ठीक है। तो इसमें आपके वंस की प्लेस पे नंबर कौन सा है, नाइन। तो टू जो है वो नाइन को डिवाइड करेगा, टू जो है वो नाइन को डिवाइड नहीं करेगा, तो इसीलिए हम कहेंगे कि टू जो है वो इस कंप्लीट डिजिट को डिवाइड नहीं करेगा, ठीक है। इसी तरह से अगर आप इसमें three one two zero two eight nine one इसको देखें, इसके वन प्लेस पे डिजिट कौन सा है, टू है, तो टू जो है वो इस टू को डिवाइड करेगा, तो इसीलिए हम कहेंगे कि टू जो है वो इस कंप्लीट डिजिट को डिवाइड करेगा। तो हमने अब इस लेक्चर में इन जितने भी divisibility test हैं इनका प्रूफ भी करना है और इनकी examples भी हम फिर सॉल्व करेंगे। तो ये टू और फाइव जो है ये इन दोनों का ये सेम इसका है केस, कंडीशन दोनों की सेम है, प्रूफ भी बिल्कुल सेम है। तो मैं इन दोनों में से एक का प्रूफ करूँगा, एक का प्रूफ जो है वो आप लोगों के लिए छोड़ूंगा, ठीक है। तो मैं इधर फर्स्ट इसका प्रूफ करके दिखाता हूँ आप लोगों को, ए पार्ट जो है इसका, ठीक है। मीन्स कि अगर टू जो है वो एन को डिवाइड करे तो if and only if के लिए हम इसको लिख सकते हैं two is divides a naught, ठीक है। इसका हमने प्रूव करना है। तो स्टूडेंट्स इसके लिए इसका प्रूव हम स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमें पता है कि every number is self congruous, मतलब कोई भी नंबर जो है वो सेल्फ कॉन्ग्रेस तो हमेशा होता ही है, ठीक है। तो इस, इसीलिए इधर मैं इसको लिख सकता हूँ ए नॉट जो है, ए नॉट ये ये सेल्फ कॉन्ग्रेस होगा, ठीक है। मतलब ये आपके पास एक फैक्ट है कि every number is self congruent. तो मैंने इधर ए नॉट लिया, तो ए नॉट जो है वो ए नॉट पे तो कॉन्ग्रेंट होगा हमेशा। अब क्योंकि हमने बेस टेन में बात कर रहे हैं तो आपने ये टेन की जितनी भी पावर्स हैं ना, ये सारी पावर्स अब हमने इसकी बनानी है। मींस हमने इसको टेन के साथ जो कॉन्ग्रेस रिलेशन जो है ना वो टू के लिए फाइंड करने हैं। तो इसको अगर मैं स्टार्ट करूँ तो टेन और टू के लिए हमने इसको लेना है। तो ten is congruent to ten और टू के लिए आप देखेंगे तो इसका रिमाइंडर क्या आएगा, इसको डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर जीरो आ जाएगा। मीन्स कि ten is congruent to zero mod two. अब इसी तरह से हमने इसकी पावर्स लेते जाएं। तो पावर्स के लिए हमने एक रिजल्ट ऑलरेडी पढ़ा हुआ है कि ए के if A is congruent to B mod M, अगर ए जो है वो बी मॉड एम पे कॉन्ग्रेंट हो तो इस पे आप दोनों साइड पे पावर अगर के ले लें तो then ए ये भी जो है ए के कॉन्ग्रेस टू बी के मॉड एम होगा, ठीक है। तो ये इस, इस फैक्ट को हम इधर यूज़ करेंगे। तो इधर मैं अगर टेन की पावर टू ले लूँ इधर, तो टेन की पावर टू जो है इस congruent to zero power two mod two होगा, तो ज़ीरो की पावर टू जो है वो ज़ीरो ही हो जाता है, तो ये ज़ीरो मॉड टू आ जाएगा। इसी तरह से अगर मैं टेन की पावर थ्री ले लूँ तो वो भी congruent to zero mod two होगा, ठीक है, अप टू सो ऑन। इसी तरह आप इसको कंटिन्यू करते जाएँ तो टेन की पावर में इधर एम ले लूँ तो ये भी कॉन्ग्रेंट होगा ज़ीरो मॉड टू पे, ठीक है। तो ये आपके पास जितने भी इक्वेशंस आ गई हैं इसको मैंने नंबर्स दे दिए, ठीक है, नंबर्स इनको आप साइन कर दें four up to so on. इस इक्वेशन को मैंने नंबर दे दिया एम का, ठीक है, ये हमारे पास एम थी इक्वेशन है, इसको मैंने एम का नंबर दे दिया। अब हमने क्या करना है, हमने एन बनाना है, ये वाला एन, एन हमने कैसे डिफाइन किया हुआ था, एन आपके पास ये कुछ इस तरह से डिफाइन है, ठीक है, A M ten power M, हाँ ये वाला एम अब हमने बनाना है। तो इसके लिए देखें आप टेन की पावर एम जो है उसके साथ कॉफिशेंट हमें ए एम चाहिए, टेन की पावर वन जो है उसके साथ कॉफिशेंट हमें ए वन चाहिए और ए नोट का कॉफिशेंट हमें वन चाहिए। तो ये कॉफिशेंट्स इनको बनाने के लिए मैं इधर इन सारी इक्वेशंस को मल्टीप्लाई करूँगा, multiply equation one two up to so on m by one A one up to so on A M. Means कि जो ये फर्स्ट इक्वेशन है इसको मैंने वन से मल्टीप्लाई कर दिया, सेकंड इक्वेशन को ए वन से मल्टीप्लाई कर दिया, एमथ इक्वेशन को ए एम से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। Then adding, इनको मल्टीप्लाई करने के बाद इसको हमने ऐड कर दिया सब सबको, ठीक है। मल्टीप्लाई करने के बाद इन सबको आप ऐड करेंगे तो ये हमारे पास कुछ लेफ्ट लेफ्ट साइड जो है वो कुछ इस तरह से आ जाएगी, A naught plus A one ten plus A two ten square plus up to so on plus A M ten power M, ठीक है, is congruence to, ये हमारे पास आ जाएगा congruence to A naught plus zero plus up to so on plus zero, ठीक है। ये इसमें तो ये सारे जो नंबर्स आपके पास हैं ये ज़ीरो है, मतलब ए नॉट जो है वो सारे ज़ीरो में ऐड हो जाएंगे इनटू मॉड टू, ठीक है, ये मॉड टू इनका ऐसे कैसे आ जाएगा। अब इसको देखें अगर आप तो ये चीज़ जो है ये ये हमारे पास बन गया एन, ठीक है, इसको इस सारे को हमने डिनोट किया हुआ है कैपिटल एन के साथ, is congruence to, ये ए नॉट इन सब के साथ ऐड होगा तो ये इधर आपका ए नॉट आ जाएगा, ठीक है, ए नॉट मॉड टू, इधर से हम ये लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसके बाद N is congruence to A naught mod two, तो इसके बाद आप ये लिख सकते हैं अगर एन जो है वो ए नॉट मॉड टू पे कॉन्ग्रेंट है तो इधर से हम इसको कह सकते हैं Divisibility की या कॉन्ग्रेंट की डेफिनेशन अगर आप इधर अप्लाई करें तो इसके लिख सकते हैं आप two divides n minus A naught, ठीक है। तो इसके लिए हमने ये कंडीशन पढ़ी हुई थी कि अगर two divides A minus B है तो टू जो है वो ए को डिवाइड करेगा if and only if two जो है वो बी को डिवाइड करे, ठीक है। तो ये कंडीशन है। तो इधर आप लिख सकते हैं two divides n if and only if two divides A naught, ठीक है। ये हमारे पास इसका रिक्वायर्ड रिजल्ट था। इधर हमने ये फैक्टर जो है वो यूज़ कर लिया, ठीक है स्टूडेंट। तो इसी से रिलेटेड मैं आपको एक एग्जांपल भी करवा देता हूँ। वैसे एग्जांपल मैंने पहले बता भी दी है, लेकिन चलें इसका मैं एग्जांपल जो है इसकी आप लोगों को बता देता हूँ दोबारा से।
एग्जाम्पल इसकी सिंपल ये है कि अगर आपके पास कोई भी इंटीजर एन है, एन मैं इंटीजर कोई भी ले लेता हूँ, आपके पास है three two six double eight zero four eight, ठीक है, ये एक आपके पास, ये वाला एक हमारे पास इंटीजर है। अब हमने क्या करना है, हमने इसको चेक करना है कि क्या ये इंटीजर जो है ये टू पे डिवाइड होता है या नहीं, ठीक है। तो अभी हमने ये टेस्ट जो पढ़ा वो टेस्ट हमें क्या बताता है कि जो इसका वंस का वन वंस प्लेस पे जो नंबर है हमने जस्ट उसको चेक करना है, या आप उर्दू में इसको कहते हैं जो इकाई का हिंदसा होता है, इसमें हमने सिर्फ इकाई का हिंदसा देखना है। इकाई का हिंदसा हमारे पास एट है, तो आपने जस्ट इसको चेक करना है कि क्या ये इकाई का हिंदसा जो है वो टू को डिवाइड करता है या नहीं। तो ये एट है, एट जो है एट एट जो है वो टू को डिवाइड करता है, ठीक है, means two divides eight, so we say that two is divide is n, मतलब टू जो है वो इकाई के हिंदसे को डिवाइड करता है, तो इसीलिए टू जो है वो इस होल इंटीजर को डिवाइड करेगा, ठीक है स्टूडेंट्स। ये सिंपल सी इसकी एक छोटी सी एग्जांपल होगी। इसके बाद नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट इसका हमारा जो रिजल्ट है सी, जिसको आप कह लें कि three divides n if and only if three हमारा एन को उस वक्त डिवाइड करेगा if three divides summation I varies from zero to m A I, ठीक है, कि आपका थ्री जो है वो एन को उस वक्त डिवाइड करेगा जब थ्री जो है वो इस समेशन को डिवाइड करे। इसी तरह से इधर हमारे पास एक और भी रिज़ल्ट है डी जो इसी से रिलेटेड, जैसे टू और हमने फाइव के लिए सेम पढ़ा था, इसीलिए इधर थ्री और नाइन जो है इसका हमारे पास ये सेम रिजल्ट बनता है। Nine divides n if and only if nine divides summation A I, ठीक है, I varies from one to m. तो इन थ्री और नाइन इन दोनों के लिए कंडीशन हमारे पास सेम है, तो इसीलिए इस इनमें से भी मैं आपको एक का प्रूव करवा देता हूँ, ठीक है। इसका प्रूव भी बिल्कुल इन्हीं लाइंस पे है जैसे हमने ये टू वाला किया था, ठीक है। तो इसके लिए इसका भी स्टार्ट हम इधर से ही लेंगे कि every number is self congruent, so we say that A naught is congruent to A naught mod three. तो मैं ये सी वाला यूज़ कर रहा हूँ, तो सी में आपके पास जो भी नंबर होगा मॉड के अंदर हमने इधर वही वैल्यू लिखनी है। तो मैं इधर क्योंकि इसको डील कर रहा हूँ तो इसके लिए आप इसको लिख देंगे ए नॉट मॉड थ्री। अब इसके बाद आप आपने एन बनाना है, तो एन के लिए हमने टेन की पावर को लेके आना है। तो अब आपने टेन को थ्री के साथ चेक करना है कि टेन जो है थ्री के लिए क्या आएगा, इसका टेन को जब थ्री पे डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर वन आ जाएगा, तो इसका लिख देंगे आप ten is congruent to वन मॉड थ्री। अब आपने नेक्स्ट क्या करना है, इनके स्केयर्स लेते जाना है। टेन का अगर आप स्केयर लें तो टेन का स्केयर हंड्रेड आ जाएगा, वो भी वन मॉड थ्री पे कॉन्ग्रेंट होगा, अप टू सो ऑन। आप इधर टेन की पावर एम ले लें तो टेन की पावर एम जो है वो भी वन मॉड थ्री पे कॉन्ग्रेंट होगी, ठीक है। तो इनको आप इसको इक्वेशन नंबर वन कह दें, इसको टू कह दें, इसको इक्वेशन नंबर थ्री कह दिया, इसको इक्वेशन नंबर एम कह दिया। अब आप क्या करेंगे, इन सारी इक्वेशन क्योंकि हमने एन बनाना है, कैपिटल एन बनाना है, तो उसके लिए हमारे पास जो जो चीज़ें इसको चाहिए होंगी हम वो इनके साथ मल्टीप्लाई करते जाएंगे, ठीक है। मीन्स कि आप मल्टीप्लाई करेंगे, multiply equation one by equation one two up to so on m by one a one a two up to so on a m and then adding. इनको मल्टीप्लाई करने के बाद आप क्या कर देंगे, इनको ऐड कर देंगे, ठीक है। तो इन इन सारे को मल्टीप्लाई करने के बाद इसकी जो कंडीशन है वो कुछ इस तरह से आ जाएगी, a naught plus a one ten plus up to so on plus a m ten power m is congruent to a naught plus a one plus up to so on plus a m mod m mod three, ठीक है। ये थ्री मॉड के लिए हम कर रहे हैं, मॉड थ्री आ जाएगा। तो ये लेफ्ट साइड जो है वो आपके पास इधर एन बन जाएगी, तो एन इज कॉन्ग्रेस टू, इसको मैं समेशन की फॉर्म में लिख सकता हूँ, summation I varies from zero to m a i mod three, ठीक है। तो इधर आप इसके Divisibility की डेफिनेशन इधर अप्लाई करें तो n divides summation I varies from zero to m a i, sorry three divides, इधर थ्री आ जाए, three divides capital N minus summation zero to m n, ठीक है। ये इधर Divisibility की डेफिनेशन लगाएंगे, three divides n minus summation I varies from zero to m a i. तो इधर ये चीज़ आपके पास इम्प्लाइज करेगी three divides n if and only if three divides summation I varies from zero to m a I, ठीक है स्टूडेंट्स। ये इसका प्रूफ हो गया। तो अब इसकी मैं इसके लिए भी एक आपको छोटी सी एग्जांपल करवा देता हूँ थ्री के लिए। तो थ्री के लिए आपके पास ये जो कैपिटल एन है, ये कैपिटल एन हमारे पास इंटीजर मैं ले लेता हूँ Four one two seven eight three five, ठीक है, ये मैंने एन ले लिया। तो थ्री जो है वो एन को उस वक्त डिवाइड करेगा जब ये मैंने ए आई क्या है, ये इस पूरे नंबर का सम है, जब के वो कहता है कि थ्री जो है वो कंप्लीट एन को उस वक्त डिवाइड करेगा जब आप इस नंबर के जितने भी इसके अंदर integers हैं बेस टेन से लेस जो भी मतलब integers हैं, इन सबको आप सम करें तो उसको थ्री डिवाइड करें। तो इनको आप इधर मतलब इनको चेक कर लेंगे, four plus one plus two plus seven eight plus three plus five, ठीक है। इनको आप ऐड करें सबको, तो इनको ऐड करने के बाद ही मेरे ख्याल में थर्टी इसका बन जाता है, ठीक है। इनको आप ऐड करेंगे तो थर्टी। अब आपने ये चेक करना कि क्या थ्री जो है वो थर्टी को डिवाइड करता है या नहीं, तो वो हम इजीली इसको कह सकते हैं कि three divide thirty, so three divide N, ठीक है। ये इसकी एग्जांपल होगी सिंपल। <clears throat> तो इसके बाद स्टूडेंट्स मैं आपको नेक्स्ट करवाता हूँ। नेक्स्ट इसकी एग्जांपल है फोर, ठीक है, ये इसका थर्ड केस हो गया। अब नेक्स्ट आपके पास है four divide four divide N if and only if four divides A naught plus two A one, ठीक है। अब हमने इसका प्रूव करना है कि फोर जो है वो कहता है कि एन को आ, कब उस वक्त डिवाइड करेगा जब फोर जो है वो A naught plus two A one को डिवाइड करे। ये हमारे पास अब फोर के लिए कंडीशन होगी। तो इसका स्टार्ट भी बिल्कुल हम उन्हीं लाइंस पे लेंगे जैसे हमने पहले किया, ठीक है। तो स्टूडेंट्स इसको मैं इधर बिल्कुल शॉर्ट सा लिख रहा हूँ, ए नॉट जो है वो is self congruent to A naught mod four. तो इधर टेन को अगर आप चेक करेंगे अब मॉड फोर के लिए तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, ten is congruent to two mod four and ten जो है आप इसका स्क्वायर लें, टेन का स्क्वायर हंड्रेड आ जाएगा और हंड्रेड जो है वो फोर को कंप्लीट डिवाइड करता है, इसका रिमाइंडर आपके पास ज़ीरो आ जाएगा, ज़ीरो मॉड फोर। और बाकी जितने भी आपके पास इधर नंबर्स हैं इन सब के लिए जो आपका रिमाइंडर है वो ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। इनको आप इक्वेशन नंबर्स दे दें one two three up to so on M, ठीक है स्टूडेंट। अब इधर हम अगेन वही स्टेटमेंट लिखेंगे, multiply equation one two up to so on M by one A one A two up to so on A M. तो इन सबको जब आप इधर मल्टीप्लाई करें कर, वो स्टेटमेंट वही लिखेंगे सेम जो मैंने पहले बताई है। वो स्टेटमेंट लिखने के बाद जब आप इनको ऐड करेंगे तो ऐड करने के बाद लेफ्ट साइड पे आपके पास इधर एन बन जाएगा, ठीक है, इज़ कॉन्ग्रस टू, और राइट साइड जो है उस पर आपके पास बन जाएगा A naught plus two A one mod four. तो राइट साइड पे ये two A one mod four बन जाएगा। तो इधर आप इधर Divisibility की डेफिनेशन लगाएं तो four is divides N minus A naught plus two A one. तो इधर से ये इम्प्लाइज करेगा four divide N if and only if four divides A naught plus two A one, ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये आपके पास फोर के लिए इसका आ जाएगा। तो फोर के लिए भी अगर आपने एग्जांपल हमने देखनी है तो फोर के लिए भी एग्जांपल मैं आपको करवा देता हूँ एक। फोर के लिए आप देखें कि कैपिटल एन मैंने एक इंटीजर ले लिया three two six double eight zero four eight, ठीक है, ये मैंने एक इंटीजर ले लिया एन। तो अब हमने चेक करना है फोर को। तो फोर के लिए हमने क्या करना है कि इसका ये वाला हमारे पास ए नॉट है लास्ट डिजिट, ये वाला हमारे पास ए वन है, ये ज़ीरो ए टू है अप टू सो ऑन, ये डिजिट इस तरह से हमारे पास चलते आ रहे हैं। तो इसमें ए नॉट हमारे पास क्या है एट, ए वन क्या है फोर। तो आपने चेक करना है कि four divides A naught plus two A one, तो इसका ये क्या बन जाएगा फोर डिवाइड्स ए नॉट हमारे पास एट है और ये भी एट प्लस एट सिक्सटीन हो जाएगा, तो four is divide sixteen, so we say that four is divide N, means के four A A naught plus two A one की वैल्यू हमारे पास सिक्सटीन बनेगी। तो फोर जब वो सिक्सटीन को डिवाइड करता है इसीलिए फोर जो है वो इस कंप्लीट इंटीजर को डिवाइड करेगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट कंडीशन है Divisibility की वो आपके पास है eleven, eleven divides n if and only if eleven divides summation i varies from zero to m minus one power i into a i। ठीक है, तो इसके लिए आपके पास सिंपल यही है कि इलेवन जो है वो एन को उस वक्त डिवाइड करेगा जब इलेवन जो है वो एन के जितने भी एन के अंदर नंबर्स होंगे उनके अल्टरनेटिव सम लेना है। मतलब माइनस वन पावर आई का मीन्स कि ये अल्टरनेटिव सम हो आपके पास होगा। ठीक है, तो इसका प्रूफ भी बिल्कुल उन्हीं लाइंस पे ही है। ठीक है, तो चलिए इसका भी मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा सा। इसके लिए भी स्टार्ट हम इसका इधर से ही लेंगे। Self congruent A, A naught is congruent to A naught mod eleven, A naught जब वो ए नॉट मॉड इलेवन पे ही कॉन्ग्रेंट होगा तो इसके बाद हम टेन को अगर चेक करें, टेन को आप इलेवन पे डिवाइड करें तो टेन इसका रिमाइंडर जो है वो माइनस वन मॉड इलेवन आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद आप टेन का स्केयर ले लें तो ये आ जाएगा minus one square mod eleven up to so on. आप इधर टेन पावर एम ले लें तो ये कॉन्ग्रेस टू आ जाएगा minus one power m mod eleven. इसको इक्वेशन नंबर वन कह दिया, इसको टू कह दिया, ये थ्री है इक्वेशन, ये एम है। उसी तरह से वही सेम स्टेटमेंट आप लिखेंगे, multiply equation one two up to so on m by one A one A two up to so on A M and then adding. Add करने के बाद आपकी लेफ्ट साइड जो है वो कैपिटल एन बन जाएगी और राइट साइड में ये अब वैल्यूज़ आपके पास राइट साइड में ऐड हो जाएंगी। ठीक है, जो राइट साइड इसकी जो बनेगी चलिए वो मैं लिख देता हूँ, A naught plus minus one into A one plus minus one square into a two plus up to so on plus minus one power m into a m mod eleven, ठीक है, ये इसकी राइट साइड बन जाएगी। तो इसको आप सम अप करें, तो इसको सम अप करेंगे तो ये हमारे पास समेशन करने के बाद ये वैल्यू आ जाएगी i varies from zero to m minus one power m into a i, ठीक है, मॉड इलेवन, ये आपके पास इधर जो है वो कैपिटल एन आ जाएगा। तो इधर भी आप Divisibility की डेफिनेशन अब लगाएंगे, ठीक है, Divisibility की डेफिनेशन इधर अप्लाई करेंगे तो इधर हम इसको लिख सकते हैं n divides sorry eleven, eleven divides n minus summation minus one power m into a i, ठीक है। तो इधर आप वो फैक्ट यूज़ करेंगे, eleven divides n if and only if eleven divides summation minus one power m into a i, ठीक है स्टूडेंट्स, ये आपका रिक्वायर्ड इसका रिजल्ट आ जाएगा। तो इसके इससे रिलेटेड भी एक एग्जांपल जो है वो मैं आप लोगों को करवा देता हूँ इलेवन की Divisibility से रिलेटेड भी। इलेवन के लिए मैंने एन जो है, ये एन कुछ इस तरह का इंटीजर ले लिया कि अगर आपके पास एन जो है वो इक्वल हो seven seven two three one six zero eight two three, ये मैंने एन ले लिया। अब हमने इलेवन Divisibility पे चेक करना है। तो स्टूडेंट्स इसमें एक चीज़ आपने माइंड में रखनी है कि जब भी आपने इन नंबर्स को ऐड करना है ना, आपने इनको टेन वंस मतलब इकाई दहाई उस साइड से इनको आपने ऐड करना है। तो इसमें आपने जैसे हमने I think to या थ्री के थ्री के लिए पढ़ा था कि इनको Divisibility के लिए हम क्या करते हैं, सारे नंबरों को ऐड करके जो भी आंसर आता है उसको देखते हैं। तो इसके लिए आपने इनको ऐड करना है अल्टरनेटिवली, अल्टरनेटिव साइन के साथ इनको आपने ऐड करना है। मीन्स कि हमने थ्री से शुरू करना है, ठीक है, और साइन आपने अल्टरनेटिव लेते जाना है, पहले पॉजिटिव लेना है, फिर नेगेटिव, फिर पॉजिटिव, इस तरह से। यह जगह three minus two plus eight minus zero plus six minus one plus three minus two plus seven, ठीक है, ये आपके पास आ जाएगा। इनको अब आप जब सम अप करेंगे तो इसका आंसर हमारे पास आ जाएगा ट्वेंटी टू। अब इस ट्वेंटी टू को आपने ट्वेंटी टू के लिए हम इजीली लिख सकते हैं कि eleven is divide twenty two, so we say that eleven is divide n, ठीक है, ये इसका आंसर आ गया। इस तरह से आपने इनको चेक करना है। तो अच्छा स्टूडेंट्स, इसके बाद ये तो आपके पास Divisibility test हो गए, ठीक है, तो इतने ही, वैसे तो और भी आपके पास है, सेवन के लिए भी है, एट के लिए भी है, थर्टीन के लिए भी है, लेकिन फ़िलहाल आप लोग इसके इतने ही कर लें तो वो मेरा ख्याल काफ़ी है। तो इसके बाद मैं आपको एक थोड़ा सा इससे डिफरेंट कॉन्सेप्ट जो है, ये एग्जांपल जो है वो मैं इधर एक करवाना चाह रहा हूँ, ठीक है, कि अगर आपके पास कोई भी इंटीजर दिया हो जैसा कि आपके सामने ये एक इंटीजर है, ये एक एग्जांपल मैं आपको करवा रहा हूँ। इसमें है आपके पास सेवनटीन, ठीक है, ये एक नंबर इसके अंदर मिसिंग है, five two one double two one, ठीक है। इसके अंदर ये ए, एक डिजिट की मिसिंग है जिसकी जगह पे मैंने इधर एक्स लिखा है, तो ये मिसिंग डिजिट हमने फाइंड करना है। वो कहता है कि ये वाला जो इंटीजर है, ये इंटीजर आपका इज़ डिविजिबल बाय थ्री, ये डिविजिबल बाय थ्री है ये वाला डिजिट, ठीक है, ये थ्री को डिवाइड करता है। तो अब हमने इसके अंदर जो ये जो मिसिंग डिजिट है ना, ये हमने फाइंड करना है। तो थ्री के लिए हमने क्या कंडीशन पढ़ी थी, थ्री के लिए हमने ये कहा था कि कोई भी नंबर थ्री को उस वक्त डिवाइड करता है जब इस सारे का सम जो है वो थ्री को डिवाइड करे। अब हमने क्योंकि ये तो कंडीशन इसमें फाइंड नहीं करे कि ये थ्री को डिवाइड करता है कि नहीं, इसमें इस स्टेटमेंट में हमें ये गिवन है कि ये नंबर जो है ये थ्री को डिवाइड करता है, हमने जस्ट इसके अंदर ये जो मिसिंग नंबर है ये फाइंड करना है, ठीक है। तो इसके लिए हम वही प्रोसेस यूज़ करेंगे। थ्री जो है वो ये नंबर जो है थ्री जो है इस नंबर को डिवाइड करता है, तो Divisibility की जो अभी हमने डेफिनेशन इसकी पढ़ी है या जो इसका टेस्ट हमने पढ़ा है, जो मेथड पढ़ा है, उसको आप यूज़ करेंगे, इनको आप ऐड करें, ठीक है। तो इनको आप ऐड करें तो ये क्या बन जाएगा आपके पास, one plus seven plus x plus five plus two plus one plus two plus two plus one. तो इन सबको आप ऐड करेंगे तो ये फाइनली हमारे पास वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी वन प्लस एक्स, ठीक है। तो ये इधर आपके पास वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी वन प्लस एक्स। अब स्टूडेंट्स आपने ये देखना है कि ट्वेंटी वन प्लस एक्स है ना, तो अब आपने ये देखना है कि ट्वेंटी वन से जो नेक्स्ट हमारे पास कौन सा ऐसा डिजिट है जो थ्री को डिवाइड करता है, ठीक है। तो आपने अब वो नंबर देखना है ट्वेंटी वन के, मतलब इसके फ़ौरन बाद आपके पास कौन सा डिजिट हमें मिलता है कंसेक्टिव जो थ्री को डिवाइड करे। तो ट्वेंटी वन के बाद मेरे ख्याल ट्वेंटी फोर हमें डिजिट ऐसा मिलता है जो थ्री, जिसको थ्री जो है वो डिवाइड करता है। तो आप फिर क्या करेंगे, इस सारी वैल्यू को ट्वेंटी फोर के इक्वल ले लेंगे, twenty one plus x is equal to twenty four, ठीक है। तो <coughs> ट्वेंटी वन को आप राइट साइड पे ले जाएं तो twenty four minus twenty one, तो ये एक्स आपका इधर आ जाएगा थ्री, ये इसका आंसर है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इसके बाद <clears throat> एक और इसी तरह की एक एग्जांपल है हमारे पास कि अगर आपके पास ये इंटीजर है, ये नेक्स्ट एग्जांपल है, इसमें भी हमने मिसिंग नंबर फाइंड करना है। ये एक इंटीजर है one x eighty six two three nine, ठीक है, ये डिविजिबल है बाय इलेवन, ये डिविजिबल बाय इलेवन है, तो इसको हमने ये मिसिंग डिजिट जो है इसके अंदर एक्स वो हमने इसमें फाइंड करना है, ठीक है। तो इलेवन के लिए हमने क्या कंडीशन पढ़ी थी, इलेवन के लिए हमने कहा था कि हम इसके अल्टरनेटिव साइंस लिखेंगे, ठीक है। अल्टरनेटिव साइंस का सम लेंगे और उसको चेक करेंगे कि वो इलेवन पे डिवाइड होता है कि नहीं। तो अल्टरनेटिव साइन सम इसका क्या आ जाएगा, आपने नाइन से स्टार्ट करना है, मतलब वन से या इकाई के से शुरू करना है, nine minus three plus two minus six plus eight minus x plus one. इनको जब आप सारे को सम अप करते हैं, <clears throat> इसको सम अप करने के बाद आपके पास आ जाएगा इलेवन माइनस एक्स। अब आपने ये देखना है कि इलेवन के बाद मतलब हमें कौन सा ऐसा डिजिट मिलता है जो कि इलेवन पे ही डिविजिबल हो, ठीक है। अब ये क्योंकि इलेवन माइनस एक्स है, तो अब ये क्योंकि माइनस एक्स है तो मीन्स कि आपने इलेवन से अब कोई छोटी वैल्यू देखनी है आपने, मतलब अब पहले हमने अगर तो ये ऐड हो रहा होता तो हमने क्या करना था, इलेवन से नेक्स्ट डिजिट देखते थे। अब ये क्योंकि माइनस हो रहा है तो इसीलिए हम इलेवन से प्रीवियस डिजिट देखेंगे जो कि इलेवन को डिवाइड करेगा। ये या किसी भी और टेस्ट में आप सम के लिए करते हैं तो उसमें आप लोगों ने यही चेक करना है, इस तरह से ही देखना है। जब माइनस आएगा तो प्रीवियस डिजिट, जब प्लस का साइन आएगा तो नेक्स्ट डिजिट। तो इलेवन से प्रीवियस डिजिट हमारे पास कौन सा होगा जो इलेवन को ही डिवाइड करेगा, वो डिजिट हमारे पास <clears throat> जो है आ जाएगा आपके पास, इसके बाद वो डिजिट हमें ज़ीरो मिल जाएगा, ठीक है। इलेवन से जो नेक्स्ट डिजिट है वो आपके पास ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। तो इधर से आप इसको इजीली लिख सकते हैं इज़ इक्वल टू ज़ीरो। <clears throat> मतलब आप x की जगह पे अगर इलेवन ही डिजिट सब्सटीट्यूट कर दें तो ये आपके पास मतलब ये आ जाएगा eleven minus x is equal to eleven. मतलब मैंने ये कह दिया कि इलेवन के लिए मैंने इलेवन डिजिट ही ले लिया क्योंकि ये माइनस हो रहा था तो इसके लिए डिजिट जो है वो मैंने इलेवन ले लिया। तो इसको आप इलेवन में से इलेवन माइनस कर दें तो ये आपके पास x is equal to zero आ जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये कुछ इस तरह से आपके पास ये कुछ examples हैं, तो इस टॉपिक को आप लोगों ने अच्छी तरह से अंडरस्टैंड करना है, ठीक है। Thank you.